हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep_Classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है प्रेमचंद द्वारा रचित बूढ़ी काकी कहानी की भाषा शैली। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। बूढ़ी काकी मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित एक सामाजिक कहानी है। बूढ़ी काकी ग्रामीण परिवेश से जुड़ी महिला की है और उसका सारा जीवन उसी परिवेश में बीता है। प्रस्तुत कहानी की विवेच्य सामग्री भी उसी परिवेश की देन है। परिवार में वृद्ध जनों के साथ जुड़ी उपेक्षा की भावना को कहानीकार ने बड़ी ही सजगता के साथ प्रस्तुत किया है। पात्रानुकूल भाषा का प्रयोग करते हुए प्रसाद जी ने वर्णन को स्वाभाविक बना दिया है। कलम के सिपाही मुंशी प्रेमचंद की कहानी बूढ़ी काकी की भाषा शैली का वर्णन निम्न प्रकार से किया जा सकता है। पहला है जनसाधारण की भाषा। मुंशी प्रेमचंद ने बूढ़ी काकी नामक कहानी को साधारण पाठक तक के लिए पाठनीय बनाने हेतु सरल भाषा का प्रयोग किया है। वैसे भी कहानी की जीवंतता तभी संभव है जब उसमें प्रयुक्त भाषा जनसाधारण की भाषा हो। बूढ़ी काकी अकेली वृद्ध महिला की नहीं है जिसके साथ अपमान और तिरस्कार से भरा व्यवहार किया गया हो, अपितु वह तो प्रतीक है। ना जाने ऐसे कितने ही वृद्ध हैं जिन्हें बुद्धिराम जैसे स्वार्थी पुत्रों भतीजों द्वारा दुत्कारा जाता है। इसी भावना को उजागर करते हुए कहानीकार ने जनभाषा का प्रयोग किया है।
दूसरा, सहज और सरल भाषा। मुंशी प्रेमचंद ने सहज और सरल भाषा का प्रयोग किया है। कहानी को पढ़ते समय ऐसा लगता है महानो कहानीकार ने स्थान पर स्वयं पात्र लिख रखा हो। कहीं भी कहानीकार ने क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग नहीं किया है। भाषा को पढ़ने पर पता चलता है कि उसमें बनावटीपन का सर्वत्र अभाव है। बूढ़ी काकी के मनोभावों के चित्रण में भी लेखक की शब्दावली सहज और सरल रही है। तीसरा है लोकोक्तियों एवं मुहावरों का प्रयोग। बूढ़ी काकी कहानी की भाषा में लेखक ने लोक कहावतों एवं मुहावरों का सहज प्रयोग किया है। इस प्रकार के प्रयोगों से भाषा में सहजता के साथ साथ प्रभावात्मकता का गुण भी उपस्थित हुआ है। इस प्रकार के प्रयोगों से वाक्य भी छोटे और भावोत्पादक रहे हैं। लोकोक्ति या मुहावरा अपनी सार्थकता के साथ भाषा में प्रयुक्त हुए हैं। चौथा है विषयानुकूल एवं पात्रानुकूल भाषा का प्रयोग। कहानीकार मुंशी प्रेमचंद ने बूढ़ी काकी कहानी में वर्ण्य विषय के अनुकूल भाषा का प्रयोग किया है। उनकी भाषा अभीष्ट अर्थ को उजागर करने में सर्वथा सफल रही है। इसी प्रकार पात्र के अनुसार भाषा प्रयोग करना मुंशी प्रेमचंद अच्छी तरह से जानते हैं। बूढ़ी काकी, बुद्धिराम, रूपा और लाडली की भाषा का रूप देखा जा सकता है। रूपा की भाषा में कठोरता का स्वर देखा जा सकता है। पांचवा है तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग। बूढ़ी काकी कहानी के अंतर्गत तत्सम एवं तद्भव शब्दों का खुलकर प्रयोग मिलता है, लेकिन इससे भाषा की सजीवता और सार्थकता की स्वाभाविकता पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस प्रकार के शब्दों में बहुधा, स्वाद, सिवा, प्रतिकूल, परिभाषा, सज्जन, कोश, प्रभाव, दृश्य आदि शब्द आते हैं।
छठा है उर्दू भाषा का प्रयोग। मुंशी प्रेमचंद का प्रारंभिक लेखक उर्दू भाषा में था, इसलिए उनकी भाषा में हिंदी लिखते समय उर्दू शब्दों का प्रयोग भी हुआ है। इस प्रकार के शब्दों में दलाल, वायदे, सब्ज बाग, सिसकना, जवाब, खलती आदि आते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बूढ़ी काकी कहानी की भाषा सहज, सरल, सुबोध और भावानुकूल है। उसे पढ़ते समय पाठक आसानी से उसका भाव समझता चला जाता है। चित्रात्मक शैली आकर्षण लिए रही है। ऐसा लगता है मानो भाषा में बूढ़ी काकी और उसके साथ होने वाला व्यवहार आंखों के सामने घटित हो रहा हो। स्वाभाविक गतिशीलता से परिपूर्ण भाषा ने कहीं भी कथानक को नीरस या उबाऊ नहीं बना दिया है। वाक्यों में सरलता अंतर्मन को छूती चली जाती है। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना बूढ़ी काकी कहानी की भाषा शैली के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.